पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस कब मनाया गया है? अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस 26 जनवरी को मनाया गया है। बी ऑप्शन राइट होगा। अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस कब मनाया गया है? 26 जनवरी को मनाया गया है। यह दिन डब्ल्यू सी ओ की स्थापना की याद दिलाता है और सीमा पर व्यापार संचालन को सुचारू बनाने में सीमा शुल्क के तहत महत्व पर प्रकाश भी डालता है। इंटरनेशनल कस्टम डे कब मनाया जाता है? 26 जनवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दूसरा क्वेश्चन क्या है? हाल ही में भारत, फ्रांस और किस देश ने अरब सागर के ऊपर डेजर्ट नाइट हवाई अभ्यास हवाई अभ्यास किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का right answer option C right होगा, यूएई। यूएई तो यूएई ये है मैप में यूएई, ठीक है ना। यूएई की कैपिटल क्या है? Abu Dhabi. करेंसी क्या है? यूएई दिरहम। और प्राइम मिनिस्टर कौन है? मोहम्मद बिन राशिद अल मकतौम यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं। यूएई यानी यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह ने कहा वर्चुअल मोड से ई बसों का उद्घाटन किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा। जम्मू में गृह मंत्री अमित शाह ने वर्चुअल मोड में ई बसों का उद्घाटन किया है। अब बात है जम्मू की, तो जम्मू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनते हैं? जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ जिले में केसर को जीआई टैग मिला है। किश्तवाड़ जिले के केसर को जीआई टैग मिला है। पीएम विश्वकर्मा योजना लागू करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश भी जम्मू कश्मीर बना है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पीएम विश्वकर्मा योजना लागू करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन है? जम्मू का कश्मीर है, ठीक है ना। भारतीय वायुसेना ने जम्मू कश्मीर में ऑपरेशन सर्वशक्ति भी लॉन्च किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चौथा क्वेश्चन है, हाल ही में किस नेशनल पार्क में दुर्लभ गोल्डन टाइगर देखा गया है? तो दुर्लभ गो, गोल्डन टाइगर जो देखा गया है, ऑप्शन सी राइट होगा, काजीरंगा नेशनल पार्क में, ठीक है ना। काजीरंगा नेशनल पार्क में गोल्डन टाइगर देखा गया है। अब काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ है? असम में। तो असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट एक्स पर हाल ही में काजीरंगा नेशनल पार्क में दिखाए गए एक गोल्डन बाघ की तस्वीर साझा की है। दुनिया भर में गोल्डन टाइगर की आबादी 30 से भी कम है। दुनिया भर में 30 से भी कम है। असम के राज्यपाल ने सरपंच विवाद मोबाइल ऐप का भी अनावरण किया है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी ने किसे भारतीय खिलाड़ी को पुरुष one day cricket of the year 2023 घोषित किया है? इस क्वेश्चन का right answer option B right होगा, विराट कोहली को आईसीसी ने पुरुष one day cricketer of the year 2023 घोषित किया है। अब बात है आईसीसी, तो आईसीसी की फुल फॉर्म क्या होती है? इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ठीक है ना। इसकी इसकी स्थापना कब हुई थी? 15 जून 1909 में इसकी स्थापना हुई थी। कब हुई थी? 15 जून 1909 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? दुबई में है इसका हेडक्वार्टर। और सीईओ कौन है? जियोफ और डाइश यहाँ के सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देखेंगे, छठवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसे पहला अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस का खिताब जीता है? तो किसने पहला अंतर अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस का खिताब जीता है? तो ऑप्शन ए राइट होगा, Sreeja Akula. A option right होंगे। ये है श्रीजा अकुला जिन्होंने पहला अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस का खिताब जीता है। भारत की दो बार की नेशनल चैंपियन श्रीजा अकुला ने डब्ल्यूटीटी फीडर कपर्स क्रिस्टी में विजेता बनी है। ये उनके करियर का पहला इंटरनेशनल खिताब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सातवां क्वेश्चन है, बीएसएफ ने किस जवान को मरणोपरांत राष्ट्रीय राष्ट्रपति पदक मिला है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा शिशुपाल सिंह और सावला राम विष्णु, यानी उपरोक्त दोनों होगा, सी ऑप्शन राइट होगा, ठीक है ना। अब बात है बीएसएफ यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, इसकी स्थापना कब हुई थी? एक दिसंबर 1965 को बीएसएफ की स्थापना हुई थी। एक दिसंबर 1965 को इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में है इसका हेडक्वार्टर। और डायरेक्टर जनरल कौन है? तो नितिन अग्रवाल, नितिन अग्रवाल डायरेक्टर जनरल है बीएसएफ के। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसने तिरालीस साल की उम्र में सबसे उम्रदराज पुरुष युगल विश्व नंबर वन बनकर इतिहास रच दिया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option B Rohan Bopanna. B option right होगा। ये है रोहन बोपन्ना, जिन्होंने टेनिस टेनिस इतिहास में सबसे उम्रदराज सबसे उम्रदराज तिरालीस साल में वर्ल्ड के नंबर वन खिलाड़ी बन गए हैं। रोहन बोपन्ना और मैथ्यू एप्टेन ऑस्ट्रेलियन ओपन के सेमीफाइनल में पहुंच गए और इतिहास में सबसे उम्रदराज एटीपी युगल नंबर वन है। भारतीय टेनिस स्टार ने अमेरिका के राजीव राम को पछाड़कर नया रिकॉर्ड बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नौवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने पहली बार नाइट्रोजन गैस से सजाए मौत दी गई है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सी ऑप्शन राइट होगा। अमेरिका देश ने पहली बार नाइट्रोजन गैस से सजाए मौत दी गई है, ठीक है ना। अब बात है अमेरिका की, तो अमेरिका की कैपिटल क्या है? वाशिंगटन डीसी। प्रेसिडेंट कौन है? जो बाइडन। और करेंसी क्या है? अमेरिकी डॉलर, ठीक है ना। अमेरिका ने साल 1980 के दशक में जहरीला इंजेक्शन देकर सजाए मौत दी जा रही है। इससे हार्ट काम करना बंद कर देता है, लेकिन कई राज्यों में इस तरीके से एक समस्या देखी जा रही है। नाइट्रोजन गैस से सजाए मौत का समर्थन करने वाले लोगों का कहना है इससे बिना दर्द हुए जान जाती है। स्टार्टअप फंडिंग वैश्विक रैंकिंग 2023 में अमेरिका शीर्ष पर रहा है। भारत और अमेरिका के बीच संयुक्त अभ्यास वज्र प्रहार उमरोई मेघालय में हुआ था। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत और भारत और अमेरिका के बीच संयुक्त अभ्यास कौन सा होता है? तो वज्र वज्र प्रहार वज्र प्रहार अभ्यास जो होता है ये कहाँ हुआ है? उमरोई मेघालय में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? दसवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसने शतरंज में चार बार महिला विश्व चैंपियनशिप चीन के वेन चुंजू को हराया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा, आर प्रज्ञानंदन। ये हैं आर प्रज्ञानंदन जिसने शतरंज में चार बार की महिला विश्व चैंपियनशिप चीन की वेन जुंजू को हराया है। विश्व विश्वनाथ आनंद को पीछे छोड़कर भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी आर प्रज्ञानंदन बने हैं। टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट अभी नीदरलैंड में चल रहा है और ये पुरुष और महिला दोनों खिलाड़ियों के लिए होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ग्यारहवा क्वेश्चन है, हाल ही में साइकिलिंग वोलोड्रम में लड़कियों की करिन दौड़ में विमला मचरा को कौन सा पदक जीता है? तो कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक जीता है। ए ऑप्शन राइट होगा। ये हैं विमला माचरा जो कि साइकिलिंग वोल्ड्रोम में लड़कियों की करिन दौड़ में स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसने गणतंत्र दिवस परे, परेड का नेतृत्व किया है? तो Bhavnish Kumar, C option right होगा। भावनीश कुमार ने गणतंत्र दिवस की परेड का नेतृत्व किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तेरहवां क्वेश्चन है, हाल ही में थाई पुरुष त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का right answer option B right होगा, तमिलनाडु में। तमिलनाडु में थाई पुरुष त्यौहार मनाया जाता है। अब बात है तमिलनाडु की, तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। सीएम कौन है? एम के स्टालिन। और गवर्नर कौन है? R N Ravi. R N Ravi यहाँ के गवर्नर हैं, ठीक है ना। तमिलनाडु के थाई पुरुष त्यौहार शुरू हो रहा है। इस उत्सव को भगवान मुरुगन की पूजा की जाती है, जो शिव और पार्वती के छोटे पुत्र कार्तिकेय माने जाते हैं। ये उत्सव हर साल उत्तर भारत के सौर कैलेंडर के अनुसार मकर महीने के साथ शुरू होता है। थाई पुरुष उत्सव पूर्णिमा से शुरू होकर दस दिनों तक चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? चौदहवा क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का दूसरा बी एल एफ संचार स्टेशन कहाँ बनेगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए तेलंगाना। तेलंगाना में बनेगा भारत का दूसरा बी एल एफ संचार स्टेशन, ठीक है ना। तेलंगाना के विकाराबाद जिला 2027 तक भारत के सब दूसरे बहुत कम आवृत्ति बी एल एफ संचार स्टेशन की मेजबानी करने के लिए तैयार है। यह यह जहाज़ों और पनडुब्बियों के साथ नौसैनिक संचार के लिए महत्वपूर्ण है। पहला तमिलनाडु के तिरुनेलवेली जिले में विजयनारायणम में I N S Kattabomman है, जो कि 1990 में शुरू किया गया था, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिमलीपाल टाइगर रिजर्व जो है दुनिया में जंगली बालों बाघों का एकमात्र घर भी है, सिमलीपाल टाइगर रिजर्व। अब बात है तेलंगाना की, तो ये है मैप में तेलंगाना। तेलंगाना की कैपिटल क्या है? हैदराबाद। हैदराबाद तेलंगाना की कैपिटल है। सीएम चीफ मिनिस्टर की बात करें तो रेवंत रेड्डी है, मुख्यमंत्री यहाँ के रेवंत रेड्डी है। और गवर्नर कौन है? तमिलसाई सौंदरराजन यहाँ के गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पंद्रहवा क्वेश्चन है, हाल ही में एडीए के 10 साल के वैश्विक अध्ययन में सबसे खराब देश कौन सा बना है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, रूस जो है एडीए के 10 साल के वैश्विक अध्ययन में सबसे खराब देश बना है, ठीक है ना। अब बात है रूस की, तो ये है मैप में रूस। अब रूस की कैपिटल क्या है? मॉस्को है रूस की कैपिटल, करेंसी रशियन रूबल और प्राइम मिनिस्टर कौन है? मिखाइल मिशुस्तिन यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं। अब बात है रसिया की, तो 2024, 2024 की ब्रिक्स की अध्यक्षता भी किसने संभाली है? रूस ने। रूस का लूना 25 अंतरिक्ष यान चंद्रमा से टकराकर दुर्घ-, दुर्घटनाग्रस्त हो गया है, ठीक है ना। आशा करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें वो अपने उन दोस्तों को शेयर करें जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी। हमारे आप इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं, critical Study 31 को भी आप फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।